से मात्र 8,000 रुपे प्रतीमा की नौकरी हमारा यूवा करने को आज मजबूर है इसराईल जाने के लिए इस देश का यूवा मजबूर है लंबी-लंबी लाईने लग रही हैं जिसे की देश का यूवा अपने घर कुछ आमदनी लेकी आए इसराईल जाके जहां पे सर युद्च चल रहा है उत्तरबरदेश हो या पूरा भारत हो सर लगातार महलाओं के साथ अपराद बढ़ रहे हैं दीएपी महंगी हो रही है जहां सचाई महंगी है सर जहां इस सरकार दवारा कोई भी सबसिजी नहीं दी जा रही है हमारे किसान भाईयों को सर राइबरेली और गौरुकपुर में एम्स त्यार हैं खड़े होके उन एम्स में सब प्राणों का संचार नहीं हो पाया है क्योंक यह सारे काल, कालपने काल हैं, इसकी वास्तविक्ता कुछ और है, विक्सित भारत के चार मजबूत स्थम्भ की बाद जहाएं सरकार कर रही है, यूवा, नारी, किसान और गरी, यूवा सर, सर, आज देश का यूवा, लगभग, पितालश प्रतिशत बेरोजगार है, सर, अगनीवीर जैसी योजनाय लाकर, इस सरकार ने गाउं की अर्थ विवस्था को भी असर डालने का काम किया है, सर, सर, हम सभी जानते हैं कि गाउं से जादातर लोग फौज में जाते हैं, और गाउं की अर्थ विस्था संभली रहती है, सर, लेकिन आज का नौजवान और यूवा, सर, इस मुकाम पे पहुँच गया है कि उसको कोई भी नौकरी को लेकर, वो अपने आपको सुरक्षत नहीं महसूस कर रहा है, सर, बहुत ही निराश है, सर, सर, सरकारी नौकरियां यह सरकार नहीं दे पारी है, सर, समविदा पे नौकरी पहले मिलती थी यूवाओं को, Sir लेकिन अब यह नोकरियां ठेके पर दी जा रही है Sir मात्र आठथ हजार रुपे प्रतिमा की नोकरी हमारा युवा करने को आज मजबूर है Sir हमने देखा किस तरह इसराइल जाने के लिए इस देश का युवा मजबूर है लंबी लंबी लाइने लग रही है जिसे की देश का यूबा अपने घर कुछ आमदनी लेके आए इसराइल जाके जहां पर सर यूच चल रहा है सर लगातार MSMEs जो एक रोजगार देने में सक्षम होती है सर इंटरप्राइसेज सर लगातार इसमें भी गिरावट आ रही है सर दो साल में पिछले दो साल में लगभा 14,000 ऐसे उद्योग पती सर भारत छोड़के चले गए हैं जो सक्षम थे सर यहाँ पर इंडस्ट्री लगाने में यहाँ के युवाओं को रोजगार देने में सर लगभा 14,000 ऐसे लोग टाक्स टेर्रियूरिज्म के तहित भारत छोड़के चले गए हैं सर महलाओं की बात करी जाए सर लगातार महलाओं की स्थिती उत्तर परदेश हो या पूरा भारत हो सर लगातार महलाओं के साथ अपराद बढ़ रहे हैं और इसका संग्यान सरकार ना देश की ले रही है ना परदेश की ले रही है सर जहां इस सरकार सक्षम आगनवाडिया पोशन की बात कर रही है वहीं सहयुक्त राक्ष्ट की रिपोर्ट आई है जहां भारत में पोश्टिक खाना खाने को नहीं मिल रहा है सर्व चोहतर प्रतिशत भारतियों की बहुत पहुच से ये पोश्टिक खाना बाहर है सर इसी के साथ सर वेस्टिंग का मामला हो सर चोटे चोटे शिशुओं में वेस्टिंग और स्टंस्टिंग के मामले होते हैं सर भारत इन मामलों में भी उच्चुतम है सर जहाँ नारी बंदन विदैग बिल लेकर आई है और हम सभी ने इसका पूरा समर्थन किया था लेकिन यह सरकार अती पिछड़ी और पिछड़ी महलाओं को और संख्यक महलाओं को और सर अती आती महलाओं में केवल मुसल्मान महला ही नहीं आती है हमारी Christian महिलाएं भी आती है, हमारे Sikh महिलाएं भी आती है, इन सभी को उनका हग सम्मान और अधिकार देने में सर्य सरकार असमर्थ रही है, सर जहां किसान की बात करी जाए सर, MSP का जो वादा किया था, इस सरकार द्वारा, वो पूरा नहीं किया गया है, वहीं सर, DAP मेंगी, हमारे पास समय काम है, सर, प्लीज गिव मेंगी हो रही है, जहां सिचाई महिंगी है, सर, जहां इस सरकार द्वारा कोई भी सबसिजी नहीं दी जा रही है, हमारे किसान भाईयों को, सर, जहां फसल बीमा योजना के तहत, लगवक 6 करोड 90 लाग किसानों ने पंजी करण तो किया है, लेकिन केवल 7,08,000, किसानों को इसका फाइदा मिला है, सर, जहां गरीब की बात की जायाय, सर, महिंगाई दर क्या है, लगवक 10 प्लीज गूड़ सर, जहां महिंगाई की बात हो रही है, सर, दस पतिशत महिंगाई बढ़ गई है, सबजीों की बाद हो, चाहे दू पारी है असमर्थ है मुझे लगता है सरकार सर अगर सरकार कहती है अपने आखड़ों में कि 25 करोड जो हमारे भारती है वो multi-dimensional poverty से भार आए हैं एक तरफ और वहीं 80 करोड लोगों को सरकार अन दे रही है तो से अपने आप में ही सभी विवाद से पूर्ण बढ़ा सेंटेंस ह सर इसी के साथ सर मैं कहना चाहूंगी यह सरकार आइटी की बात कर रही है मेडम जनिवाद सर वन मिनिट सर लास्ट पॉइंट सर आइटी की बात कर रही है ट्रिपल आइटी की बात कर रही है उनिवरस्टी की बात कर रही है एम्स की बात कर रही है सर उत्तर परदेश में सर राइबरेली और गौरुकपुर में एम्स त्यार हैं खड़े होके सर उनका शरीर त्यार है लेकिन उस उन एम्स में सब प्राणों का संचार नहीं हो पाया है क्योंकि यह सरकार सक्षब नहीं है वहाँ पे सर श्टाफ देने के लिए वहाँ पे सर एक्विपमेंस देने के सपोर्टिंग साफ देने के सर लास्स पॉइंट सर इसी बात के साथ मैं अपनी बातों खतम करना चाहूंगी कि जिस अमरितकाल और स्वनकाल की बात यह कर रही है यह बहुत ही कालपनिक बाते हैं धन्यवाज़ देने के आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निस्नल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्नल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें